अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए crispy chicken donuts की रेसिपी लेकर आई हूँ और आज ये रेसिपी में मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊंगी और इसके साथ एक बहुत ही मज़ेदार सा cheese sauce बनाना बताऊंगी, गार्लिक cheese sauce बनाना बताएंगे जो कि बहुत ही मज़ेदार बनता है और ये डोनट्स बच्चों को और बड़ों को सबको बहुत पसंद आएंगे। इसको बना के आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इधर हमें चिकन चाहिए होगा 250 ग्राम्स के बराबर। उसको हम चॉपर में ऐड कर देंगे। उसको मैंने छोटा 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 कट कर लिया था। इसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे ग्रीन अनियन, आलू की प्याज है आधा कप के बराबर। वाइट और ग्रीन पार्ट दोनों लिया है मैंने। ब्रेड क्रम्स ऐड कर देंगे फाइव टेबल स्पून के बराबर। ये ना हो आपके पास तो दो स्लाइसेस भी ऐड कर सकते हैं। फिर हम ऐड करेंगे आलू, एक अदद आलू है मीडियम साइज़ का, उसको मैंने बॉईल कर लिया था, वो ऐड कर देंगे इसके अंदर। एक अदद अंडा ऐड करेंगे इसके अंदर। जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे इसके अंदर वन टीस्पून के बराबर। रेड चिली पाउडर ऐड करूँगी इसमें one teaspoon. Black pepper powder add करेंगे इसके अंदर वन टीस्पून। सॉल्ट ऐड करेंगे इसके अंदर वन टीस्पून। अब इन तमाम चीज़ों को चॉपर में पीस लेंगे अच्छी तरीके से। फ़ाइन पेस्ट बनाना है हमें इसका। तो देखिए इसको मैंने पीस लिया, ये कुछ इस तरह से होगा, थोड़ा सा पतला होगा इस तरह से। अब डोनट्स बनाने के लिए हमें चाहिए होगा पाइपिंग बैग, उसको हम कट कर लेंगे आगे से इस तरह से। एक गिलास ले लिया है, उसके अंदर हम पाइपिंग बैग इस तरह से लगा लेंगे तो ये पेस्ट ऐड करना हमें इजी हो जाएगा। देखें इस तरह से ये सारा पेस्ट जो है हम इसके अंदर डाल देंगे और इसके बाद इसको निकाल लेंगे इस तरह से। अब इधर मैंने एक ट्रे ले ली है, इसके ऊपर मैंने रख दिया था बटर पेपर और इसके ऊपर हम इस तरह से पाइप कर लेंगे, इस तरह से राउंड बना लेंगे। साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है, बड़ा बनाना चाहते हैं तो बड़े साइज़ की भी बना सकते हैं और छोटे साइज़ की भी बना सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। तो देखिए मैं इसी तरह से पाइप कर लूँगी। बहुत आसान तरीका है, इसमें आपके हाथ वगैरह भी गंदे नहीं होते। आराम से आप पाइप करके इसको फ्रिज में रख दीजिएगा, फ्रीज़र में रख दीजिएगा दो से तीन घंटे के लिए, ताकि अच्छे से सेट हो जाएँ। और देखिए इसकी जो ऊपर का टॉप है उसको हम थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। तो थोड़ा सा ऑयल ले लिया है मैंने, फिंगर पे लगा के इसको मैं स्मूथ कर रही हूँ। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद मैं इसको फ्रीज़र में रख दूँगी दो से तीन घंटे के लिए ताकि अच्छे से सेट हो जाए।
अब इसका हम cheese sauce तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हमें दूध चाहिए होगा वन फोर्थ कप के बराबर। अभी मैंने सॉस पैन चूल्हे पर रखा है लेकिन ऑन नहीं किया है। लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे इसके अंदर वन टीस्पून। चीनी ऐड करेंगे वन टीस्पून के बराबर। और फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे नमक हाफ़ टी स्पून के बराबर। ये ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी mayonnaise two tablespoon. Mayonnaise add करने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे चीज़ स्लाइसेस, दो अदद लिए हैं मैंने, रेगुलर चीज़ है। अगर आप लोग चेडर चीज़ यूज़ कर रहे हैं तो फिर सॉल्ट आप कम ऐड कीजिएगा, इसके अंदर ज़्यादा नहीं ऐड कीजिएगा। तो बस हम इसको मिक्स करेंगे। फ्लेम मैंने ऑन कर दी है और लो मीडियम फ्लेम पे हम इसको कुक करेंगे। तकरीबन एक से दो मिनट में बहुत अच्छे से पक जाता है और हल्का सा थिक होगा। उसके बाद हम इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे, उसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। तो देखिए रेडी हो गया है और डोनट्स जो हैं हमारे सेट हो गए हैं। इसको मैंने दो से तीन घंटे के लिए रख दिया था फ्रीज़र के अंदर। तो देखिए इस तरह से सेट हो गए हैं, पूरे जम गए हैं अच्छी तरीके से। अब इसकी हम कोटिंग कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है। उसके अंदर सबसे पहले हम इसको डिप करेंगे इस तरह से, अच्छे से कोट कर लेंगे। और उसके बाद अंडा ले लिया था मैंने, उसको फेंट लिया है, उसके अंदर डिप करेंगे। फिर हम इस पर लगा देंगे ब्रेड क्रम्स, देखिए इस तरह से। और इसकी हमने एक ही कोटिंग करनी है। अच्छी तरीके से ब्रेड क्रम्स लगा लेंगे। इसी तरह से मैं सारे जो डोनट्स हैं उनको मैं क्रम्स लगा के रख लूँगी। और क्रम्स लगाने के बाद आप इसको दोबारा से फ्रीज़र में रख सकते हैं या डायरेक्टली आप इसको ज़िप लॉक बैग में डाल सकते हैं, क्योंकि ये जमे हुए हैंगे तो आराम से आप इसको किसी भी ज़िप लॉक बैग में डाल के रख सकते हैं। तो देखिए अब इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो इसको आपने डीप फ्राई कर लेना है इस तरह से। लो मीडियम फ्लेम पे फ्राई कीजिएगा क्योंकि ये अंदर से जमे हुए हैं, इस वजह से मैं कह रही हूँ। और ज़्यादा हाई फ्लेम पे इसको फ्राई नहीं कीजिएगा। तकरीबन दो से तीन मिनट लगते हैं इसको फ्राई होने में। एक मिनट में एक एक तरफ इसके कलर आ जाएगा, हल्का सा लाइट गोल्डन ब्राउन कलर। उसके बाद आपने इसको टर्न कर लेना है, दूसरी तरफ से भी इसको पका लेना है। दो से तीन मिनट लगते हैं इसको फ्राई होने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो देखिए अच्छा सा कलर आ गया, अब इसको हम निकाल लेंगे। तो देखिए बस इसको मैं निकाल रही हूँ। इसको आप बना के अपने बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार बनते हैं, बहुत लाइट बनते हैं और खाने में बहुत ही मज़ेदार होते हैं। इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा मुझे। और इसका सॉस ज़रूर बनाइएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। बहुत ही मज़ेदार ये सॉस बन के तैयार होता है। तो देखिए इसका फाइनल लुक। और इसको ट्राई करें इस रेसिपी को, तो इसकी एक पिक्चर मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा Instagram पे। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।